किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए जोश के साथ होश का होना बहुत ज़रूरी है। उसी तरह हिम्मत के साथ हिकमत का होना लाजमी है। होश और हिकमत के बगैर मंजिल तक पहुंचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता है। नई पीढ़ी को ड्रीम्स देखना चाहिए, लेकिन उसी के साथ उसे हासिल करने के लिए उसका डायरेक्शन भी तय करना होगा कि क्या करना और कैसे करना है। वर्तमान में नई पीढ़ी दिशाहीन नजर आती है। शायद यही वजह है कि समाज अन्य समाजों से पिछड़ते जा रहा है। यह महत्व हैदराबाद के प्रसिद्ध प्रेरक वक्ता मुनव्वर जहां ने यहाँ व्यक्त किया। स्थानीय कोहिनूर पार्क में आयोजित जलसा आम को संबोधित कर रहे थे।
उन्होंने कहा कि डायरेक्शन के साथ डिसिप्लिन का होना भी जरूरी है। जो काम जिस वक्त होना चाहिए उसे उसी समय ही पूरा करना चाहिए। डायरेक्शन और डिसिप्लिन नहीं होने से युवा डिप्रेशन में चले जाते हैं। समाज का एक तबका इसी का शिकार है। कुरानी आयत का हवाला देते हुए उन्होंने बताया कि पांच वक्त की नमाज में सबसे पहले पढ़ी जाने वाली सूरह सूरह फातिहा आई है, जिसके बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती है। इसी तरह फातिहा में दुआ की जाती है कि या अल्लाह हमें सीधी राह दिखाना, जिस पर चलने वालों को इनाम दिया जाता है। उस रास्ते पर नहीं चलना है जिसमें नाकामयाबी है। मंच पर मौलवी बरकत उल्ला खान, मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कासमी, मौलवी मोहम्मद इकबाल, मौलवी शमशाद आलम कासमी तथा जलसा में आयोजक मोहम्मद अकरम, नासिर मेमन, अतहर खान, नासिर हुसैन, मुशीर उल हक, जाकिर हुसैन, अरशद इकबाल, अमान उल हक, कासिम इमरान, शहजाद बेग के अलावा शहर की प्रसिद्ध हस्तियां मौजूद थी। जलसा आम के दूसरे मुक्त वक्ता शिक्षा विशेषज्ञ मौलाना हुजैफा वस्तावनी ने अपने भाषण में दर्जेदार तालीम पर जोर देते हुए कहा कि उच्च शिक्षा हासिल करने में कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन उसका दर्जेदार होना बहुत जरूरी है, जिसके लिए समाज के ऐसे तबके को सामने आना चाहिए जो उच्च शिक्षा के लिए नई संस्थाओं को आरंभ करना चाहिए। उन्होंने कहा कि दुनिया की शिक्षा के साथ धार्मिक तालीम भी जरूरी है ताकि नई पीढ़ी अपने संस्कारों को याद करते हुए उस पर अमल करते रहे। INBCN NEWS के लिए अकोला से असगर खान की रिपोर्ट।